गेहूं से जुड़ी बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। सरकार अपने भारी भरकम स्टॉक में से गेहूं की खुले बाजार में बिक्री कर रही है। दरअसल खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत सरकारी गेहूं की भारी बिक्री होने लगी है। इस योजना के तहत प्रत्येक सप्ताह की नीलामी में अब पाँच लाख टन गेहूं की बिक्री का ऑफर दिया जा रहा है और मिलर्स और प्रोसेसर्स द्वारा इसके अधिकांश भाग की खरीद भी की जा रही है। दरअसल चालू रबी सीजन में गेहूं का बिजाई क्षेत्र बढ़कर 341 लाख हेक्टेयर से ऊपर पहुंच गया है और फसल की हालत आमतौर पर संतोषजनक बताई गई है। सरकार ने भंडारण सीमा के तहत गेहूं की मात्रा में भी भारी कटौती कर दी है। इन सभी कारणों के चलते थोक मंडियों में 10 से 16 फरवरी वाले हफ्ते के दौरान गेहूं के भाव में 50 से 100 रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट देखने को मिली। वहीं दिल्ली में यूपी और राजस्थान के गेहूं का दाम डेढ़ सौ रुपये लुढ़क कर चौबीस सौ से साढ़े चौबीस सौ रुपये, तो गुजरात के राजकोट में गेहूं का भाव सौ रुपये लुढ़क कर बाईस सौ से उनतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, तो मध्य प्रदेश के इंदौर में अस्सी रुपये की गिरावट के साथ तेईस सौ से तीन हज़ार बीस रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करता दिखाई दिया। वहीं उत्तर प्रदेश की मंडियों में भी गिरावट देखने को मिली। दरअसल केंद्र सरकार खुले बाजार में गेहूं का दाम घटाने तथा सप्लाई एवं उसकी उपलब्धता को बढ़ाने का हर संभव प्रयास कर रही है ताकि आगामी महीनों के दौरान उसे इसकी अधिक से अधिक मात्रा की खरीद करने में सफलता मिल सके। केंद्रीय पुल में गेहूं का स्टॉक घटकर पिछले सात साल के निचले स्तर पर आ चुका है, लेकिन फिर भी ओएमएसएस के तहत इसकी भारी बिक्री जारी की जा रखी जा रही है। यह जोखिमपूर्ण निर्णय साबित हो सकता है, मगर खाद्य मंत्रालय को 2024 के रबी मार्केटिंग सीजन में गेहूं की शानदार खरीद होने का भरोसा है और इसके लिए आवश्यक प्रयास भी किए जा रहे हैं। Bureau report, market times TV.